वाईगुर्ची का खाल सा वाईगुर्ची की फते गुर्मत एलिमेंटरी कोर्स पुस्तक पहली पाग दुज्जा फिलोस्पी तरम की है? मनुख अते अकाल पुरक विचले प्रसपर आत्मक सबन्नुही तरम केंदे हन ए मनुख की जीवन दा आशा ते उदेश परदान करदा है एदे विच जाती जीवन दे ओ सिदान्त ते रेणी बेणी दे ओ नियम शामल हन जिना उते चल के मनुख दे मन ने प्रभु नल एक सुर होना है असी आम तोरते जद किसे गल्दा स्पष्टी करन देंदे हां ता कहन देंदे हां कि तरम नाल मैं एक कम नहीं कीता जिसा पाव है जो कुछ मैं कह रहे हां हंडर्ड परसंट सच है जीव पुलण हार है केवल वाईगरु जी अपुलहाद इसलई केवल एक अकाल पुरक्ष जीवते द्रिण विश्वाश रखन वाला ते मनन वाला ही तरमी है तरम दा उदेश उस अनन्त शक्ति दे मालक परमात्मा नल एक सुर होना है कुछ रितां रस्मा यां करम कांडा नू निभाल लैन वाला तरमी नहीं मन्या जा सकता सरव्यापी दिज्दा है गुरु सहबान ने समुच्ची मनुक्ता लई केवल इकको ही तरम मन्या है गुर्बाणी विच स्पष्ट फुर्मान है सरव शब्दंग एक शब्दंग जे को जाने पेयो नानक ताका दास है सोई निरंजन देव पन्या नंबर चार सो उनत्तर पाव सारे संसार्दा एकको ही तरम है जे कोई एपेद समझ लवे गुर्बाणी सहब जी फुर्मान देहन मैं उस दास हां ए तरम सब सम्या विच बिना तब्दिली एक रासरंदा है जेया के गुर्वाक है एको तरम द्रिड़े सच कोई गुर्मत पूरा जुग जुग सोई पन्या नंबर ग्यारा सो अठासी पाव प्रबुदा नाम सिम्रण ही एको एक तरम है गुरुती मत दा आस्रा लेके सदा विकारा तो बच जाइदा है सीख गुरु से बार ने इस तरह तरम दी एक अचड़ सुन्दर संपूरन अते सबते लागु होनवली व्याख्या कीती है गुरु अरजन सहीब जी फुर्मान देहन सरब तरम में स्रेश्ट तरम हर को नाम जप निर्मल करम सरब तरम में स्रेश्ट तरम हर को नाम जप निर्मल करम पन्ना नंबर दो सो च्याट पाव हे मन प्रबुदन नाम जप ते पुवित्तर आच्रण बढा ए तरम ही सबतर मानलो उत्तम है इस अंसार तरम केवल परलोक दे सुखदा सादन नहीं रह जान्दा बलके संसारक जीवन नुवी सुखी ते सफल बढावन अते संसारक उंती लईवी सहायक बाण जान्दा है गुरुनानिक सहीब जी ने जपची सहीब विच प्रभू प्राप्ति लेई पंच खंड अर्थात पंच अवस्थामा दर्साइया हन पहली आत्मक अवस्थाद अन्ना तरम खंड रख्या है राती रुत्ती ठिती वार प्मण पाणि अग्णी पाताल तिस्विच तर्ती थाप रखी तरम साल तिस्विच जी जुगत के रंग तिनके नाम अनेक अनंत कर्मी कर्मी होय विचार सच्चा आप सच्चा दर्वार तिथे सोहन पंच परवान नदरी करम पवे निशान काच पकाई ओथे पाये नानक गया जापे जाए पना नमबर साथ इस अवस्ता विच मनुख नू ए एहसास हुन्दा है कि इस तर्ती ते मनुख तरम कमाणली आया है ते उसे की ते करबानू गोहनाल वाच्या जाणा है एज उसनू आपने फर्ज दी सोजी हुन्दी है जिस तो आत्मिक जीवन दी उसारी अरम हुन्दी है कई विचारवाना ने तरम ते मजब दोहानू नी खेड़या है मजब अर्बी दा शबद है जिस दे अर्थान रस्ता तरम तो पाव सरव सांजियां सचाईयां ले आ गया है जेहा के वाईग्रुदी होंद नू मनना सचाई, नेकी, प्रेव ते सेवा आदिक गुणा नू तरम क्या गया है तरम बारे कुछ पच्मी विद्वान ना दी राय इस परकार है एक पच्मी विद्वान लिखदा है के वहम परम ते पक्खांड दा ना तरम नहीं सचाई नाल प्यार करना, दुख्यां दी सेवा करनी, निर्बला ते गरीबां दी सहायता करनी, अजादी नाल प्यार करना, हार तरह दी गुलामी दे विरुद लड़ना दिलेरी ते सहसनु वदाणा, मजबी जा जाती वितक्रे नुकाट करना, मनुक मातर दे पले लई इस टांग नाल यतन करना, जिस नाल मनुक दे दिल दिमाग नु तसल्ली होवे, एही सच्चा तर्म है एक विद्वान ने लिख्या है कि सचाई उपपर इखलाक की प्रोसेदा ना ही तर्म है, moral trust in reality is religion, कांट लिखता है कि आपने सारे नैतिक फर्जानु रब्भी हुकम मनना तर्म अख्वांदा है, फिश्टे लिखता है कि तर्म मनुक नु आपने आप दी असलियत बारे वित्तर नियम है जो साड़े जीवन नु शूत करदा, काइम रखदा अते उस दियु सारी करदा है, जिना सिदानता, असूला, रैनी बैनी दे नीमा, ते चिना आधी राही, हिंदू, जैनी, बोदी, इसाई, मुसल्मान आधिक, अड़ो अड़ मलूम हुंदे हन, उना पाव मजब नियत किते होई सिदानता दी एक रोह रीती दाना है, एक सचाई है के जदो तो मनुक बढ़या है, उदो तो ही तरम अते मजब चलिया आंदा है, तरम एक मूल तते सचाई है, जिस दे आसरे संसार काइम है, कई आदमी केंदे हन, के जे तरम एक आधी अते, अत सचाई है, तब फिर दुनिया विच पेन-पेन मजब क्यों हन, इस ताउत्तर ए है कि जिस तरह विज्ञानिक दुनिया विच एक वस्तु स्बंदी पेन-पेन साइस्दाना दे ते जर्बे ते अनभव वकों वक्रे हुंदे हन, इसे तरह तरम दे अनिका अंगा विच्यों जेस्वी पुर्ष ने किसे विशेश अंग या किसे की सचाई नो वदेरे अपड़ाया है, उसने उसे रोशनी विच तरम नो कथन कीता है। जेस तरह वकों वक्रंगा दिया एन का लाके कई आदमी एकों चीज नो कई रंगा विच वेख देहन, इससे तरह पेन-पेनमा प साइंस अते राजनीतिक युगगर्दी विचों लंग रहा है, तरम वाल रुची कट रही है, इसलए मानसे का शान्ती वद रही है, संसार विच हरे एक वस्तु आपड़े तुरे या अकर्शन दे शक्ति दे के अंदर यानि कि सेंटर ओफ ग्रेविटी दे आस्ट्रे खड इसले गुरु अर्जन सैब जी फुर्मान दे हन् नहे बिलंबं तरमन, बिलंबं बापंग, द्रणन्त नामंग, तजन्त लोबंग, सरण संतंग, किल्विक नासंग, प्राप्तन तरमन लखेंग पन्डा नंबर तेरा सो चुरिंजा, पाव तरम दा करम करन विच देरी ना करो, पाप विच टेल करो, नाम नुद्रण अते लोब दा त्याग करो, गुर्मुखा दी संगत विच पाप नाश हुन दे हन्, ए तरम प्राप्ति दे लच्छन हन् सो एक क्या जा सकता है के गुरु सहबवान वलो द्रिड करवाया तरम जीवन दे आत्मिक, समाजिक, आर्थिक, राजनितिक, बांसिक आधी, समुच्चे जीवन दे अंदर, नेकी, सदाचार, इमानदारी, निर्श्वार्थ, सेवा, परुपकार आधिवल, प्रेरितकार के मनोख ते समाज नो आदर्शक बढ़ांदा है तरम दी लोड मनोख एक समाजिक जीव है, आते सुभावक ही समाज विच रेणा पसंद करदा है समाज विच रेंदे होए मनोख नो सदाचारक नेमावली दी पालना करनी पैंदी है इना सदाचारक नेमादी पूर्ती लई कई तरह दे उप्राले किते जान दे हन आते कई वारे इनादी पालना करन लई राजसी कनून वी बढ़ाय जान दे हन ए सदाचारक नेम ते कनून मनुख दी अंदर ली सक्षियत नो कडन विच सहाई नी हुन दे जिवे मिसाल दे तोरते काम, क्रोद, लोब, मोहंकार तो लोका नो बचाउन लई राज अते समाई दे नियम तो बिना किसे होर नियम दी वी लोड पैंदी है ए नियम केवल तरम ही पैदा कर सकता है आदने काल विच तरम दी लोड उसे तरह ही मसूस किती जा रही है जिस तरह अग्य मैसूस किती जान दी सी साइन्स अते शिल्प विज्ञान दी उन्ते इंसान नो स्वैपूरन नहीं बना रही क्योंकि मनुखी आच्रन नो उच्चा चुकर ले इना वलो अजय कम नहीं किते जान दे जेड़े तरम दी था ले सकन वीवी सदी विच एक ख्याल किता जान दा सी के साइन्स कोई ऐसे नियम बना दे वेगी जेड़े मनुखनों समाजिक तोरते इकठा राख सकन पर अजे तक साइन्स इस विच असफल रही है इस विले सब तो उन्नत देश ऐसे फोजी हत्यार बना रहे हन जिना दी वर्तों कित्या मनुख जाती ही खतम हो जाएगी इस तो एसे धुन्दा है के मनुखी प्लाईदा अदर्श इस विज्ञानक उन्ती नो कोई अपील नहीं करदा जापदा जे आजकल दुनिया वीच कोई इमानदारी, तर्स, धया, पलामांटसी या सावपुणा है ता ओ किसे ओर करना करके है साइस दी उन्ती करके नहीं, चंगे आच्रण, मनुखता, शैंडशेलता, ख्याला दी पवित्तरता, अते नेक नीती दे, दुश्मन, काम, क्रोध, लोब, मोहंकार आदी मन्ने जान्दे हान साइस ने इना मनुखी इच्छामानू कटाया नहीं, सगोवदाया ही है लोब अते क्रोध वदिया हुएं इच्छामा दे संगी हैं, इना दोहाने अग्गे ना लोब वदेरे खतर नार्ग रूपतारन कर लिया है इस दा कारण एह है के मनुखी चावा ने लोब अते क्रोध नू काबू करन वालिया आत्मक शक्तिया नू कमजोर कर दिता है आदुनिक साइंस दा ग्यान काम, क्रोध अते लोब नू कटाउन दा यतन नहीं करदा इस दे उल्ट इना नू वदान दा समान पड़ी रफ्तार नल तेज हो रहा है इना बुराईया नू काबू करन वाली सिरफ एक चीज है अते ओ है तहरम राई नैतिक कद्रा कीमता दी सोजी ए सोजी परमात्मा प्रती शर्दा आते निर्मल पौव विच्चो पैदा हुंदी है सब्यता दी उन्ती धा कारण ही असल विच ए सोजी है ए वी ठीक है कि कुछ हाथ तक शरम आते डर इनसान नू बद चलनी तो रोकता है ए शरम या डर बाहर लियां हरकता नू ता रोक सकदा है प्रन्तु पैड़े विचारा नू ठीक नहीं कार सकदा पैड़े विचारा नू ठीक कर लेई व्यक्ति नू किसी अजे सादन दी लोड पैंदी है जो उस ते मन नू बदलन दी समरथा रखदा होगे इसे सादन नू तरम दा नाधित्ता गया है जो व्यक्ति दे विकारा ते पैड़े विचारा नू काबू करके उसनू नेक इंसान बढ़ान विच सहाईता करदा है जे समाजिक अते आत्मिक उन्ती लेई आच्रन जुरूरी है ता सादन वो सादन वर्तना चाईदा है जो इसनू उटकण विच सहाई हो सके इत्यास विच आच्रन नू उच्या चुकण लई जो सादन सफलता नल वर्त्या गया उसनू तरम दा नाधित्ता गया है ये तरम ही है जो इंसान नू विकारा देवरुद खड़े होन दी प्रेणना शक्ती दिन्दा है साड़ी सब्यता अते आदर्शिक समाजिक जीवन दा अदार ही तरम दी सूच है कई वार तरम दा असर परताक रूप विच पिख्या जा सकता है अते कई वार नहीं पर हुंदा जरूर है हर समे समाज देश स्याने सारी ताकत दा अदार अते प्रेणना श्रोत इसे नू मन देहन तरम दे दस से होई राते चल के चूठियां इच्छामा ते वाशनावादा मुकाबला किता जा सकता है क्योंकि शान्त मई अते अदर्श सोमावी इससे विच्छ पुंगरदा है साइंस दी उन्ती ने तरम देवादे लई वी राखोल दिते हन क्योंकि पदार्थक उन्ती तरम तो बिना एक बहुत खतरना खत्यार है जे एक वार तरम दा पंद उकड गया ता शेतानी ताक्ता दी ऐसी जित होवेगी के सारे दुनिया उते बुराईया ही बुराईया चा जान गिया इस लई तरम नू जिंदगी दा अटुट आंग मन्या गया है जो के समाज, कौम, नसल, देश, पाईचारे आदी समुच्ची मनुक्ता नू इकठे रखनदा काम करदा है आते मनुक्ले चंगे काम करणदा प्रेड़ना स्रोत बनदा है एना ही नहीं तरम व्यक्ती नू व्यक्ती दे नेडेले आके उसनू संकीरन तोरते सोचण अते कम करणदों बचांदा है इससे करके हर एक व्यक्ती अते समाज नू तरम दी लोड़ पैंदी है वाईगुर जी का खलसा वाईगुर जी की फते